साथियों आपको याद होगा, NDA की बैटर में हमने संकल पलिया था कि हम देश की गरीबी को गरीबों की ताकत से ही गरीबी को पनास करेंगे इसलिए इन वर्षों में हमारा सबसे जाना जोर गरीबों को ससक्त करने पर रहा हमने स्रम योगी को सनमान दिया, डिगनीटी और लेबर पर बल दिया, हमने गरीब को सुरक्षा का एसाथ दिया, हमने गरीब को ये विश्वात दिया कि आपके हर प्रयास के पीछे, एन डिये सरकार एक बरोसे मन साथी की तरह आपके साथ खड़ी है, जैसे किसान को अगर सही बीच और खाद पानी मिल जाए, तो वो पैदावर का रिकॉर्ड बना देता है, वैसे ही हमने गरीबों को सतक्त करने के लिए उन्हें हर संभव मदद की, इसका परिर्णम क्या आया, अभी नीती आयो की सबसे ताजा स्टड़ी आई है, आप में से कुछ वित्रों ने उसका उलेग भी किया, इस स्टड़ी के मुताबिक 2015-16 के बाद के पांच वर्षों में ही साड़े तेरा करोड लोग गरीबी रेखा से बहार आ गए हैं, इसके पूर्वा वर्ल बेंक की रिपोर्ट के सामने आया, कि कैसे बहुत कम समय में ही 40-42 करोड लोगों ने गरीबी को परास्त किया है, आयमेप के मुताबिक Extreme Poverty याने अती गरीबी भी भारत में खत्म होने की कंगार पर है, यह आयमेप का रिपोर्ट कह रही हैं, साथियों, यहां NDA के आप सभी साथी तो जमीन से जुड़े लोग हैं, आप देखिए, जब किसी गरीब को पक्का घर मिलता है, तो यह सिर्फ एक छट की जरुवत पुरा नहीं करता है, बलकि यह उस परिवार को सुरक्षा कबच देता है, उसके सपनों को पंख देता है, जब गरीबों को बैंक लोन देने के लिए, सरकार अपनी तरफ से गारंटी देती है, तब उनको एक साथी मिलता है, एक सहारा मिलता है, और ऐसे में प्रगती के लिए, तरक्की के लिए, उनके प्रयास दो गुने हो जाते हैं, जब गरीब को हम मुप्त इलाज का भरोसा देते हैं, तो उससे एक परिवार ही नहीं, बलकि उसके आने वाली पीडियों का भविश्य भी सुरक्षित हो जाता है। आप सभी जानते हैं कि पहले जब गरीब परिवार में बिमारी आती थी, तो उसके पास दो ही विकल्प होते थे, या तो अपनी आँखों के सामने अपनों को जीवन के लिए संगर्श करते देखें, या फिर मकान, दुकान, खेट, खलिहान, जो भी थोड़ा बहुत पास में हो, उसे बेचें या गिर भी रखें। तक सभी ने जिस सोशिल जस्टिस की सामाजिक न्याय की अवधारा की थी, और मैं समनता हूँ, हम जो कर रहे हैं, वो यही सच्चा सोशिल जस्टिस है, सामाजिक न्याय है। एंडिये सरकार ने वोट बेंक की राजनीति को विकास वात की राजनीति में बदला है। ये एंडिये सासन ही है, जिसमें छोटे किसानों, रहिडी पट्री, फुटपांत वालों को पहली बार मदद मिल रही है। हमारे विश्वक अर्मा साथियों को भी पहली बार ये विश्वास मिला है कि उनके लिए भी कोई सरकारी योजना बन सकती है। साथियों, गरिबी से भारत की इस लड़ाई का एक और पक्षा है। आप सब ये भी जानते हैं कि पहले हमारी माताओ बहरों के नाम पर प्रॉपर्टी खरिंदे का चलन कमी था। वे एक प्रकार से घर के समाज के आर्थिक फैसलों से कटी हुई थी। देश की आधी आबादी और परिवार को चलाने वाली ताकत का जब ये हाल हो तो गरीबी से पार पाना आसान कैसे हो सकता था। अब जब बहनों के नाम बैंक एकाउंट खुले उनके नाम पर घरों की रजिस्ट्री हुई उनके नाम पर रण मिलने लगे तो एक नया सामर्त समाज में पैदा हुआ। मुद्रा योज्रा की सब से बड़ी लाभारती हमारी बहने है, स्टार्ट अप इंडिया की सब से बड़ी लाभारती हमारी बेटिया है जो देश में नव करोड स्वयम सहायता समू बने हैं। उनकी सबसे बड़ी लाभारती गाउं बर रहने वाली दलीत पिछडे आदिवासी समायत की बेहने हैं। मैं पिछले जनों मत्यपदेश गया था, एक आदिवासी गाउं में गया था। वहां ये स्वयम सहात्या समूग की आदिवासी बेहनों से मिलना हुआ। जितने समूग उन्हों ने कहा अब तो हमेरी पहचान है, हम लगपती दीजी हैं। हमारा कारोवार इतना है कि आज हम लगपती बन गए हैं। ये बहुत बड़ा परिवर्तन है साथियों। एंडिये सरकार ने महिलाओं के कल्यार को उनकी तकलीफ कम करने को सरवोच्च प्रात्विक्ता दिये हैं। जब घर में टॉयलेट बना तो बहनों को सम्मान और सुरक्षा दोनों मिला। जब नल से जल आया, गैस का सिलेंडर आया, तो उनकी परेशानी कम हुई, उनके समय की बचत हुई है। इस समय को वो अपने परिवार की आए बढ़ाने में उप्योग कर रही है। यह सिर्फ गरीबी से बहार निकलने का प्रयास नहीं है, बलकि विमेन लेट डवलप्मेंट का रास्ता है, जिसे एंडिये ससक्त कर रहा है। आज डिफेंस से लेकर माइनिंग तक हर सेक्टर को बेटियों के लिए खोल दिया गया है। देश को पहली आदिवासी महिला राष्पती देने का सवभाग्या एंडिये को मिला है। साथियों, एंडिये की एक और विशेस्ता रही है। जब हम विपक्ष में थे, तब भी हमने हमेशा सकारात्मक राजनीती की। हमने कभी नकारात्मग राजनित्य का रास्ता नहीं चुना, हमने लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए अपना हर दाइत्वन निभाया, हमने विपक्ष में रहकर सरकारों का विरोध किया, उनके गोटालों को सामने लाए, लेकिन कभी जनादेश का अपमान नहीं किया, हमने सरकारों का विरोध करने के लिए कभी भी विदेशी मदद नहीं मांगी, हम विपक्ष में रहे, लेकिन हमने देश के विकास में ना रोडे अठकाएं और ना ही रुकावट बने, आज कल हम देखते हैं कि केंद्र सरकार की योजनाओं को विपक्ष की कई राज्य सरकारे अपने यहां लागू नहीं होने देती, अगर यह योजनाओं लागू होती भी हैं, तो उन्हें रफ्तार नहीं पकड़ने दी जाती, यह लोग सोचते हैं कि अगर उनके राज्यों में गरीबों को केंद्र की योजनाओं का लाब मिल गया, तो कैसे काम चलेगा, उनकी राज्यों की कैसे चलेगी, मुझे आद है, गरीबों के घर के लिए, हर गर जल के लिए, आईश्मान भारत योजना के लिए, कितनी ही बार, विपक्ष के मुख्यमंत्रियों को मुझे चिठिया लिखनी पड़ती है, लेकिन ये लोग, गरीब के कल्यान को भी, राजनितिक नफा नुक्सान से ही तोलते रहें, साथियों, जब गठ बंदन, सत्ता की मजबूरी का हो, जब गठ बंदन, ब्रस्टाचार की नियत से हो, जब गठ बंदन, परिवारबाद की नीति पराधारित हो, जब गठ बंदन, जाती वान और छेत्रबाद को ध्यान में रखकर किया गया हो, तो वो गठ बंदन, देश का बहुत नुक्षान करता है। 2014 से पहले की गठ बंदन सरकार का उधारण, हमारे सामने, तमाम उठा पटक के बीच, वो गठ बंदन सरकार किसी तरह अपने दस साल खीच पाई। लेकिन देश को क्या मिला। प्राइम मिनिस्ट्रियर के उपर भी एक आला कमान। पॉलिसी पैरालिसीस, निर्णे लेने में अक्षमता, भांती भांती के पावर सेंटर्स, अव्यवस्ता और अविश्वास, खींचतान और करप्षम, लाखों करोडों के गोटाले। आपको याद होगा, जब भी पिछली सरकार के कुशासन पर समाल उठते थे, तो गटबंदर की मजबूरिया गिनाई जाती थी, बहाना ये की, गटबंदर के कारण, क्रेडिट लेने के लिए तो हर को यागे आता था, लेकिन जैसे ही कुछ गडबर होती थी, तुन्त अप अपने सयोगियों पर दोश मन दिया जाता था, हम सवभाग्यशाली है कि NDA की स्थिती इससे बिलकुल विप्रित है, अलग है, हमारे लिए गटबंदन मजबूरी का नहीं, बलकि मजबूती का माध्यम है, NDA कोईलेशन कंपल्संस का नहीं, बलकि कोईलेशन कॉंट्रिबुशन्स का प्रतीख है, क्रेडिट भी सबका है, दाईत्व भी सबका है, NDA में कोई भी राजनितिक दल बड़ा और कोई भी राजनितिक दल छोटा नहीं है, हम सभी एक लक्ष के लिए आगे बढ़ रहे हैं, आपने देखा है, 2014 हो या फिर 2019, भाजपा को भहुबत से अधिक सीटे मिली, लेकिन सरकार NDA की ही रही, NDA की भागिदारी बनी रही, बात्यों, 24 का चुनाव बहुत दूर नहीं है, देश के लोग मन बना चुके हैं, कि तीसरी बार फिर NDA को ही आउसर देना है, देश का मन आप जानते हैं, लेकिन विदेश का मन भी बहुत कुछ संकेत दे रहा है, आम तोर पर जब भी किसी देश में चुनाव का समय निकट आता है, तो उसका बहुत बड़ा असर उसके वाईश्विक सबंदों पर भी होता है, हर एक को लगता है कि भई आप तो चुनाव का वर्ष है, अब इस सरकार के साथ अब भी रहने तो एक बार चुनाव हो जाए, नई सरकार आएगी तब सोचेंगे, स्वापा भी खे, कोई भी दूसरा देश उस सरकार के साथ जो चुनाव बिल्कुल निकट हो वहाँ, समन्द बनाने से पहले, समाज करने से पहले सो बार सोता है, फोरेंड कंट्री हमेशा चुनाव के नतीजों का इंतिजार करता है, लास्ट ये जब होता है तो सोते हैं, कि एक बार चुनाव नतीज़ आ जाना तो फिर देखेंगे, जो सरकार जाने वाली होती है, उस पर कोई भी देश अपना टाइम और एनरजी इनिवेश्ट नहीं करना चाहता, लेकिन इस सबाएं भारत का मामला कुछ अलग है, सब को पता है कि हमारे हाँ कुछ महिनों में चुनाव होने वाले हैं, फिर भी अनेकों महत्वपुन देश, जाए अमेरिका हो, फ्रांस हो, ऐस्ट्रेलिया हो, जपान हो, यूए ही हो, यूके हो, सब एंडिये सरकार के प्रतिनिद्यों को इन्वाइट कर रहे हैं, तमाम देश भारत को मान और सम्मान दे रहे हैं, कितने ही देश भारत के साथ बड़े बड़े और वो भी दुरगा में सम्झोते कर रहे हैं, ऐसा इसलिए, क्योंकि वो भी जानते हैं, कि भारत के लोगों का भरोसा एंडिये पर है, यानि भारत में जन्मत किसके साथ है, ये दुनिया के देशों को भी पता है, साथियों, एंडिये का विस्तार सिर्फ संख्या या बावगोलिक विस्तार का नहीं है, ये ये भारत, एंडिये का जो विस्तार है, ये हमारे प्रती विश्वास का दाहरा भी बढ़ा रहा है, जन्ता, एंडिये की हिस्ट्री और केमेस्ट्री दोनों को देख रही है, तभी तो हमारा गनित भी बड़ी आसानी से जुड़ता है, आप देखिए, दोहजार चौदा में एंडिये को देशने लगभग 38 परसेंट बोट दिये थे, दोहजार चौदा में, लेकिन दोहजार उननीस में हमारे देश सेवा भाव को देखते हुए, देशने हमें 45 परसेंट बोट दिये, और आपको जान करके खुशी होगी, इनमें सवा दोसों से अधिक सीटें ऐसी थी, जो हम जीत करके आए, सवा दोसों से अधिक सीटें, जहां 50 प्रतिशत से अधिक वोट शेयर एंडिये को मिला है, एंडिये का हर सहयोगी, जो महनत कर रहा है, उसे तय है कि 24 में एंडिये का वोट शेयर 50 प्रतिशत से भी उपर जाएगा, आपकी महनत रंग लाने वाली है, मैं विश्वाज से कहता हूँ, आपकी महनत बेकार नहीं जाएगी, देश की जनता को आपके सब के नित्रुत्व पर भरोसा है, पुरे देश में हमारे अनेग साथी एक बड़ी ताकर बनकर उबरेंगे, हम हर बुभाग, हर वर्ग, हर समाज को विक्सिद भारत के मिशन से जोड़ेंगे, साथियो, लोक तंत्र में, राज नीती, अलग-अलग विजन को देश के सामने रखने का एक माध्यम होती है, लेकिन हर विजन का, हर विचार धारा का मकसद एक ही होता है, गुड गवर्नन्स और देश वास्यों की सेवा, पॉलिटिक्स में प्रतिशपर्दा हो सकती है, लेकिन सत्रुता नहीं होती, आखिकर हम एक ही देश के लोग है, एक ही समाज का हिस्सा है, लेकिन दुर्भाग्य से आज विपक्ष ने अपनी एक ही पहचान बना ली है, हमें गाली देना, हमें नीचा दिखाना, बावजुदिस के हम एंडिये के सभी साथियों ने हमेशा देश को दलों के हित से उपर रखा है, हमने राजनितिक, शोहार्द और सालिंता को बनाए रखने के लिए प्रयास किये है, ये एंडिये सरकारी है, जिसने प्रणवदा को भारत रत्न दिया, जो जीवन पर कॉंग्रेस पर रहे थे, लेकिन हमें उन्हें ये सनमान दने में संकुच नहीं किया, ये एंडिये सरकारी है, जिसने मुलाहम सी यादव, शर्दत पवार, गुलाम नभी आजार, तरुन गोगोई, एमसी जमीर, मुझवफर बेग, ऐसे अनेक नेताओं को, जो राजनितिक दरश्टी से हमारे साथ नहीं है, हमारे खिलाब है, हमने पदमसब मान दिया है उन लोगों को, ये नेता भी कभी बीजे पी या एंडिये में नहीं थे, लेकिन हमने देश सेवा में उनके लंबे योगदान को स्विकार किया, उसे समरार, उनने सम्मानित किया, लोग तंत्र की ये मुलभावना एंडिये की कारिशली में आपको हर जगत दिखेगी, इस समाई भारत G20 समिट को होस कर रहा है, इसे जुड़े आयोजन, देश के हर राज़े में, हर हिस्से में हो रहे हमने इन आयोजनों को बेन्यू ताय करते समय कभी ये नहीं सोचा, कि किस राज़े में कौन सी पार्टी की सरकार है, कुरोना के समय भी मैंने लगातार सभी राज़ों के मुख्यमंत्रियों के साथ व्यक्तिकत समगात किया, मिटिंग की कौन मुख्यमंत्रि किस पार्टी का है, ये विचार कभी हमारे बीच नहीं आया, इसी तरह आप उन दिनों को भी याद करिए, जब बाशा, लेंग्वेज, लोगों को बांटने के एक टूल के तौर पर इस्तिमाल होती थी, लेकिन NDA सरकार की सोच देखिए, NDA सरकार ने मात्रु भाशा को बल दियना शुरू किया, और आज भाशा उसके माध्यम से, मात्रु भाशा के माध्यम से, मेरे युवां डॉक्टर और इंजियर बने, इसका आउसर देने का जरिया भाशा बन रही है, हमने हमारी विरासत को, दरोहरों को, ग्लोबल बनाने के लिए लगातार प्रयास किये, यहाँ पर कई हमारे सात्यों ने इसका उलेक किया, आज योग वैश्विक एक्ता का एक माध्यम बन गया है, आज मिलेट्स एक ग्लोबल ट्रेंड बन रहा है, श्री अन्न की चर्चा हो रही है, और इसका लाग हमारे हर छेत्र के छोटे-छोटे किसानों को मिल रहा है, हम देश के लोगों को जोडते हैं, वो देश के लोगों को तोडते हैं, साथियों, विपश्ट के लोग जिस गलती को बार बार दोहरा रहे हैं, वो हैं, देश के सामाइन्य मानवी की समझदारी को वे लोग अंडरेस्टिमेट करते हैं लेकिन देश की जनता सब कुछ खुली आँखों से देख भी रही है और समझ भी रही है जनता देख रही है कि ये पार्टियों क्यों ही खटा हो रही है जनता ये भी जान रही है कि वो कौन सा ग्लू है गौंध है जो इन लोगों को इन पार्टियों को जोड रहा है किस तरह छोटे छोटे स्वार्थ के लिए मुल्यों और सिद्धान्तों से समझोता किया जा रहा है लोग देख रहे हैं कि केरल में लेप्ट और कॉंग्रेस एक दूसरे के खुन के प्यासे हैं लेकिन बेंगलूरू में दोनों पार्टियों के नेता हाथ में हाथ डालकर मुश्करा रहे हैं लोग देख रहे हैं कि बंगाल में लेप्ट और कॉंग्रेस के नेता उपर उनके कारकरता उपर टीएमसी हमले कर रही हैं लेकिन इनके नेता टीएमसी के खिजाब कुछ भी बोलने से बच रहे हैं इसलिए देश के लोग कह रहे हैं कि गल्बहियां मिशन नहीं हैं मजबूरियां हैं इनकी सच्चाएं आपको दूसरे राज्यों में भी दिखाई देगी नेस्टल कांफरेंस के नेता और पीडिपी के नेता एक दूसरे को कैसी कैसी गालिया देते हैं आरजेडियों और जेडियों के लोग कैसे कैसे सब दो से एक दूसरे को नवादते थे देश की जनता ने ये सब करीब से देखा है और देख रही है इसलिए इनकी नुरा कुस्ती हो या मजबूरी की दोस्ती इसकी हकीकत 140 करोर देश्वाच्यों के सामने आ चुकी है साथियों अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए ये लोग पास-पास तो आ सकते हैं लेकिन साथ नहीं आ सकते इन्हें अपने कायरकरताओं के भी परवा नहीं है ये अपने कायरकरताओं से उम्मीद करते हैं कि जीवन पर जिसका विरोध किया उसका अचानक सतकार करने लगे अब ऐसे मैं इन दलों का कायरकरताओं खुद ब्रमीद है कि करे तो क्या करे मैं तो आज ये भी कहूंगा कि जो लोग आज मोदी को कोशने के लिए इतना समय लगा रहे हैं अच्छा होता वो देश के लिए सोचने में गरीब के लिए सोचने में अपना समय लगाते हैं हम उनके लिए सिर्प राषना ही कर सकते हैं साथियों, NDA के 25 वर्षों की स्यात्रा के साथ एक और सुखत सहीयोग जुड़ा है, ये वो समय है जब हमारा देश आने वाले 25 वर्षों में एक बड़े लक्ष की प्राप्ति के लिए कदम बढ़ा रहा है, ये लक्ष विक्षिद भारत का है, आत्मंदिर भर भारत का है, कोटी कोटी भारतिय आज नए संकल्पों की उर्जा से भरे हुए हैं, इस महत्वपों कालखन में एंडिये की बहुत बड़ी भूमिका है, एक तरह से ये नए उर्जा से भरी हुई त्री शक्ति हैं, N से न्यू इंडिया के लिए, D से डेवलप्ट नेशन के लिए, A से एस्पिरेशन और पीपल एड रीजन के लिए, आद देश का गरीब, देश का मध्यंपर्ग, देश के युवां, महलाएं, दलीत, पीडीत, शोशित, वंचित, आदिवासी, सभी का विश्वास, NDA पर है, हमारे जो समाज सास्त्री है, राजनीती सास्त्री है, और अर्थ सास्त्री है, वो भी भारत के विकास के लिए NDA को एक पॉजिटिव फोर्स के रुप में देख रहे हैं, हमारा संकल्प पॉजिटिव है, एजन्डा पॉजिटिव है, भावना पॉजिटिव है, और हमारा रास्ता भी पॉजिटिव है, मैं अक्षर कहां कर पाहूं, कि सरकारे बहुमत से बदती हैं, लेकिन देश सब के प्रयास से चलता है, इसलिए, आज जब हम विक्सिद भारत के निर्मान में जुटे हैं, तब NDA सब का प्रयास की इस भावना का प्रतिनीदित्व कर रहा है, साथियों, हमारे देश में राजनीती गठबंदोनों की एक लंबी परंपरा रही है, लेकिन जो भी गठबंदन नेगेटिविटी के साथ बने बेक कभी भी सफल नहीं हो पाए, कॉंग्रेस ने नब्बे के दसक में देश में अस्थिरता लाने के लिए गठबंदनों का इस्तेमाल किया, कॉंग्रेस ने सरकारे बनाई, सरकारे बिगाडी, इसी दोर में 1998 में NDA का गठण हुआ था, लेकिन NDA क्यों बना, क्या तब सिर्फ सरकार बनाना या सत्ता हासिल करना ही NDA का लक्ष था, आप भी जानते हैं, ऐसा नहीं था, NDA किसी के विरोध में नहीं बना था, NDA किसी को सत्ता से हटाने के लिए नहीं बना था, बलकि NDA का गठण देश में स्थिर्फा लाने के लिए हुआ था, और जब देश में स्थिर्फ सरकार होती हैं, तो देश वो फैसले करता है, जो काल जई होते हैं, देश की दिशा बदलने वाले होते हैं। यह हमने अटल जी के कारकाल के दोरान भी देखा, और यह पिछले नव वर्षों में भी हम बार बार देख रहे हैं। भारत में स्थीर और मजबुत सरकार होने से आज पूरे विश्व का भारत पर भरोसा बढ़ा हैं। साथियों, हमारी नियत साब है, नीति स्पस्ट है और निने ठोस हैं। NDA सरकार ने बीते नव वर्षों में ब्रस्टाचार के हर रास्ते को बंद करने के लिए हर संभव प्रयास किये। पहले सत्ता की गलियारों में जो बिचोलियों गुमते थे, हमने उनको बहार कर दिया है। हमने टेकनोलोजी की मदद से लिकेज की हर संभावनाओं को दूर किया है। जंदन, आधार, मुबाईल, इसकी त्री शक्ति से हमने करोडों फरजी लाभारतियों को गरीबों का हक छिनने से रोका है। आप सोचिए, देश में करीब-करीब दस करोड ऐसे फरजी लाभारति थे, जिनका जन्म ही नहीं हुआ था। और जिनने सरकारी मदद जा रही थी, ये पैसे मेरे किसी गरीब भाई बेहन के थे, किसी आधिवासी के थे, किसी पिछडे और दलीच साथी के थे, ये NDA सरकार है, जिसने गरीब से हो रही इस लूट को बंद किया है। के हमने गरीबों का कम से कम तीन लाक करोड रुपिया गलत हाथों में जाने से बचाया है। जाधियो, हमें विकास के मुद्डे पर ही जनता के पाद जाना है। हमारा एक ही लक्ष है, विकास, भारत का विकास। बारत के कोटी कोटी लोगों की आशा आकांशा ही हमारा एजन्डा है हम पूरी शक्ति लगा देंगे, हम मेहनत करेंगे, इमानदारी से काम करेंगे और यही हमारी गारंटी है और लाल के लिए से मैंने कहा था, यही समय है, सही समय है आज देश में एक माहोल बन चुका है देश का आत्म संबान और आत्म विश्वास आज अभूत्पुर में उचाई पर है जैसे कोई इमारत बनाने से पहले नीव का निर्माड होता है वैसे ही पिछले नव वर्षों में नए भारत की एक मजबूत नीव का निर्माड हो चुका है इस मजबूत नीव पर हम सभी को नए भारत का आत्मंदिर भर भारत का विक्सिद भारत का निर्माड करके ही रहना है और आपने मुझ पर इतना विश्वाद रखा है इतना प्रेम बरसाया है इतना स्ने किया है मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ और आपके माध्यम से मैं देश वाच्चों को विश्वाद दिलाता हूँ कि मैं अपने परिश्रम में अपने प्रयासों में कहीं कोई कमी नहीं रहने दूँगा मुझसे गल्ती हो सकती है लेकिन बदनियत से मैं दूर रहूँगा बदनियत से कोई काम नहीं करूँगा और साथियों मेरा जीवन आप देखते हैं देश देख रहा है मेरे शरीर का हर कान मेरे समय का हर ख्षान देश को ही समर्पित है साथियों एंडिये के गडरन से लेकर ही हमारा संकल्प समाज के अंतिम व्यक्ति तक पहुंतने का रहा है जो वंचित है जो शोशित है उसको ससक्त करना हमारी प्रांथ्विक्ता है आज देश की जनता देख रही है कि एंडिये में कौन-कौन से दल है एंडिये में जितने भी दल है वे समाज के ऐसे वरगों के बीच काम करते हैं जो वंचित रहे हैं शोशित रहे हैं हमारे समू में गाउं, किसान, दलीत, पिछडे, आधिवाश्यों के बीच काम करने वाले ये सारे नेता यहाँ है NDA में जो दल है वो ऐसे छेत्रों में काम करते हैं जिनकी पहले दिल्नी में सुनवाई तक नहीं होती थी NDA एक प्रकार से छेत्रिया आकांशाओं का बहुत ही खुपसरत इंद्र धनूश है NDA देश के लिए देश के लोगों के लिए समर्पीत है NDA की विचारधारा है नेशन फर्स्ट, शिकुरिटी आफ नेशन फर्स्ट NDA की विचारधारा है, प्रोग्रेस फर्स्ट NDA की विचारधारा है, एम्पावर्मेंट अब पीपल फर्स्ट NDA